Good morning plus two class. Next हम डिस्कस कर रहे हैं about types of RNA, messenger RNA, tRNA जिसको हम ट्रांसफर आरएनए और we can say soluble RNA, rRNA, ribosomal RNA. तो ये तीन मेजर टाइप्स हैं। मैसेंजर आरएनए क्या कर रहा है? कलेक्ट कर रहा है सारी की सारी इंफॉर्मेशन को from DNA for the protein synthesis. और जो mRNA है वो टू टू फाइव परसेंट है जो टोटल आरएनए का, इतना पार्ट कंस्टिट्यूट करेगा। ट्रांसफर आरएनए ट्रांसफर करेगा अमीनो एसिड्स को फॉर द प्रोटीन सिंथेसिस। तो अमीनो एसिड्स का ट्रांसफर जो किया जा रहा है ड्यूरिंग ट्रांसलेशन, वो कौन कर रहा है? टी आर एन ए कर रहा है। और वो अमीनो एसिड्स बाइंड करेंगे और क्या कर लेंगे? प्रोटीन की चेन बना देंगे। ये फिफ्टीन परसेंट पार्ट कॉन्स्टिट्यूट करेगा टोटल आरएनए का। नेक्स्ट है राइबोसोमल आरएनए। राइबोसोमल आरएनए है जो वो प्रोटीन के साथ अटैच रहेगा और राइबोसोम्स की फॉर्मेशन करेगा। राइबोसोम्स क्या है? प्रोटीन फैक्ट्री है। देन ये ट्रांसलेशन में हेल्प करेंगे। राइबोसोम की दो यूनिट होंगी जो वो दोनों की दोनों यूनिट फिफ्टी एस और थर्टी एस यूनिट की दोनों की दोनों यूनिट किसमें हेल्प करेंगी? फिर प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करेंगी। आज हम डिस्कस कर रहे हैं about structure of mRNA. So start करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ mRNA के बारे में। mRNA क्या करता है? सबसे इंपॉर्टेंट तो इसका फंक्शन ही है। mRNA receives information from DNA as a code. एक कोड की फॉर्म में क्या करेगा ये? डीएनए से इंफॉर्मेशन लेगा। कोड का मतलब क्या होगा? तीन बेस पेयर का सीक्वेंस होता है, उसको हम बोलते हैं कोड। ठीक है, कोडोन या फिर कोड क्या है? तीन बेस पेयर का सीक्वेंस है। जैसे हमारे पास है ए यू जी, तो ये क्या है हमारे पास एक कोड की फॉर्मेशन हो चुकी है। तो कोड की फॉर्म में डीएनए से सारी की सारी इंफॉर्मेशन कर लेगा ये, और फिर क्या करेगा? एंड then ट्रांसलेट, ट्रांसलेट कर देगा ये सारी इंफॉर्मेशन को, इस कोड को इनटू राइबोसोम, राइबोसोम को प्रोवाइड कर देगा। और फिर क्या होगी हमारे पास, मेन जो हमारा टारगेट है डेट इज प्रोटीन सिंथेसिस, वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, तो mRNA इंफॉर्मेशन डीएनए से ली एज अ कोड, एक कोड की फॉर्म में। कोड क्या है? तीन जो बेस पेयर होते हैं ना हमारे पास, तीन जो बेस पेयर्स हैं उनका कोई सीक्वेंस होता है।
इंफॉर्मेशन डीएनए से ली और फिर इसको ट्रांसलेट कर दिए इस कोड को राइबोसोम के पास, और राइबोसोम से फिर हमारे पास क्या होगी, प्रोटीन की सिंथेसिस हो जाती है। अब हमें पता है जो एक स्ट्रैंड है डीएनए की वो क्या है, टेम्पलेट की तरह वर्क करती है, ठीक है। और जो स्ट्रैंड टेम्पलेट की तरह वर्क करेगी उसकी डायरेक्शन हमने क्या मानी थी, three prime to five prime बोला था। टेम्पलेट को हम नॉन कोडिंग स्ट्रैंड भी बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। तो इस टेम्पलेट स्ट्रैंड पे ही क्या होती है, mRNA की सिंथेसिस होगी। कौन सी स्ट्रैंड पे, जो strand three prime to five prime है उस स्ट्रैंड पे ही क्या होगी, mRNA की फॉर्मेशन होती है। तो ये हमारे पास है three prime to five prime direction की स्ट्रैंड, जिसको हम बोलते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड। अब इसके पास मान लीजिए कोई सीक्वेंस है ए जी टी टी सी, तो ये सीक्वेंस है। अब ये जो कोड्स हैं, एक और ले लेते हैं, टी ले लेते हैं, ठीक है। तो ये three prime to five prime direction की डीएनए की टेम्पलेट स्ट्रैंड है। इसके सामने हमारे पास क्या बनेगा, आरएनए की स्ट्रैंड बनेगी। आरएनए की स्ट्रैंड अब किस डायरेक्शन में बनेगी, ऑब्वियस है five prime to three prime. अब ए के सामने क्या आएगा, एडेनिन के सामने आएगा यूरेसिल, क्योंकि आरएनए के केस में हम थाइमिन के प्लेस पे क्या यूज कर रहे हैं, यूरेसिल को नाइट्रोजन बेस पे रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट जी है ग्वेनिन, ग्वेनिन के सामने साइटोसिन, थाइमिन के सामने क्या आएगा, एडेनिन, एडेनिन तो है आरएनए में, थाइमिन के सामने फिर एडेनिन, और साइटोसिन के सामने ग्वेनिन, थाइमिन के सामने क्या आएगा, एडेनिन। तो ये हमारे पास क्या होगा, आरएनए की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो डीएनए की स्ट्रैंड से जो कि three prime to five prime direction की है, उससे हमारे पास five prime to three prime direction का क्या सिंथेसाइज होता है, आरएनए सिंथेसा mRNA सिंथेसाइज होगा, ठीक है। क्या सिंथेसाइज होगा, mRNA सिंथेसाइज होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो डीएनए है ना हमारे पास, उस डीएनए के पास कुछ पोर्शन तो होगा कोडिंग एंड कुछ पोर्शन होता है नॉन कोडिंग, ठीक है। कुछ पोर्शन क्या है कोडिंग और कुछ पोर्शन क्या है नॉन कोडिंग, ठीक है। अब इस कोडिंग पोर्शन है जो हमारे पास, जो कि कोडिंग पोर्शन है ना, उसके जो नाइट्रोजन बेसिस होते हैं, मतलब उसके जो कोडोन्स होते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम, एक्सोन्स। तो एक्सोन्स क्या है, कोडिंग पार्ट है। एक्सोन का मतलब क्या है, coding part. Non coding part में जो भी हमारे पास सीक्वेंस होता है उसको क्या बोलते हैं हम, इंट्रोन। तो इंट्रोन क्या है, non coding part of DNA.
ठीक है, डीएनए का है जो उसके दो पोर्शन है, कुछ पोर्शन क्या है, कोडिंग है, कोडिंग पार्ट को हम क्या बोल देंगे, एक्सोन, नॉन कोडिंग पार्ट को हम क्या बोल देंगे, इंट्रोन। अब जब डीएनए से mRNA बन रहा है ड्यूरिंग ट्रांसक्रिप्शन, तो क्या होगा, ये पूरा का पूरा डीएनए ही क्या होगा, ट्रांसक्राइब किया जाएगा और mRNA की फॉर्मेशन होगी। मतलब कोडिंग और नॉन कोडिंग दोनों के दोनों पोर्शन ही mRNA में आ गए हैं। ठीक है, अब इस mRNA में जहां पे हमारे पास कोडिंग मतलब एक्सोन एंड नॉन कोडिंग मतलब इंट्रोन दोनों पोर्शन होंगे, तो इस आरएनए को हम बोलते हैं इमेच्योर और एचएनआरएनए। अभी ये mRNA नहीं बना, आरएनए का पार्ट तो बन गया बट अभी इसको मैच्योर आरएनए नहीं बोल सकते हम। ये क्या है, इमेच्योर और एचएनआरएनए। एचएन का मतलब क्या होता है, हेट्रो न्यूक्लियर आरएनए, मीन्स ऐसा आरएनए जिसके पास कोडिंग और नॉन कोडिंग दोनों पोर्शन है। अब हमारा नेक्स्ट पार्ट क्या होगा, हमें इस नॉन कोडिंग पोर्शन को इस mRNA से रिमूव करना है, क्योंकि mRNA के बाद ही क्या होगी, ट्रांसलेशन की प्रोसेस होगी, मतलब प्रोटीन की फॉर्मेशन होगी। अब नॉन कोडिंग पोर्शन से प्रोटीन की फॉर्मेशन हम नहीं करा सकते, तो हमारा फर्स्ट टारगेट क्या है, इस नॉन कोडिंग पोर्शन को रिमूव किया जाए। ठीक है, तो क्या क्या पार्ट हुआ अभी तक, डीएनए, डीएनए से हमारे पास बना है एचएनआरएनए। एचएनआरएनए क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये है कोडिंग और नॉन कोडिंग दोनों पोर्शन को कैरी करने वाला आरएनए। ठीक है, अब इस एचएनआरएनए में ये जो मैं ब्लू पोर्शन दिखा रही हूँ आपको, ये पोर्शन क्या है हमारे पास, नॉन कोडिंग पोर्शन, और नॉन कोडिंग पोर्शन को हम क्या बोलते हैं, इंट्रोन। तो ये हमारे पास इंट्रोन पोर्शन और बीच में ये जो सारा ब्लैक पोर्शन है ये क्या है हमारा एक्सोन पोर्शन, मतलब ये है हमारा कोडिंग पार्ट। डीएनए से किसकी फॉर्मेशन हुई है, आरएनए की। कौन से आरएनए की, एचएनआरएनए, मतलब इस आरएनए के पास एक्सोन्स और इंट्रोन्स, कोडिंग और नॉन कोडिंग दोनों पोर्शन है। अब नेक्स्ट पार्ट क्या किया जाएगा, इन इंट्रोन्स को रिमूव किया जाता है। इंट्रोन्स को रिमूव करेंगे with the help of an enzyme. उस एंजाइम का नाम क्या है, और एंजाइम का नाम है हमारे पास एंडोन्यूक्लियस। ठीक है, तो एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की हेल्प से हम क्या करेंगे, इंट्रोन्स को रिमूव करेंगे। इंट्रोन्स को रिमूव करने के लिए कौन सा एंजाइम है, एंडोन्यूक्लियस। इंट्रोन को रिमूव क्यों कर रहे हैं, बिकॉज ये है नॉन कोडिंग पोर्शन, इसकी रिक्वायरमेंट हमें नहीं है जब भी प्रोटीन की फॉर्मेशन होगी उसके लिए। ठीक है, और इंट्रोन्स को रिमूव कर लेंगे with the help of enzyme endonuclease. और इस स्टेप को हम क्या बोलते हैं, स्प्लाइसिंग। क्या बोल देंगे, स्प्लाइसिंग। स्प्लाइसिंग का मतलब क्या होगा, इंट्रोन पार्ट को रिमूव करना। रिमूव करने के लिए एंडोन्यूक्लियस क्या कर रहा है, स्प्लाइसिंग कर रहा है। क्या किया जा रहा है, स्प्लाइसिंग की प्रोसेस की जा रही है with the help of this enzyme endonuclease. Splicing का मतलब क्या होता है, कट लगाना, ठीक है। ये जो mRNA, ये जो आरएनए बना है, अब इसको mRNA नहीं बोल रहे हैं हम, एच एन आर एन ए बोल रहे हैं। ये जो एच एन आर एन ए है हमारे पास, इसमें लगेंगे कट। कट कौन लगाएगा, एंडोन्यूक्लियस एंजाइम। अब जब कट लगाएगा ना तो क्या होगा, सो कट लगेंगे तो क्या होगा, एक्सोन पार्ट क्या होगा, अलग हो जाएगा। तो ये हमारे पास हो गया एक्सोन पार्ट अलग, और इंट्रोन पार्ट क्या होगा, अलग हो जाएगा, ठीक है। कट लगा दिया तो इंट्रोन और एक्सोन पार्ट क्या हो गया हमारे पास, सेपरेट हो गए हैं, ठीक है। दोनों के दोनों पोर्शन क्या हो गए हैं, सेपरेट हो गए। यही हमारा काम था। अब ये जो इंट्रोन्स हैं इनको तो कर दिया जाएगा रिमूव, कट लगा दिया। उसके बाद एक एंजाइम आएगा जिसको हम बोलते हैं लाइगेज। लाइगेज का काम क्या है, ऑलवेज ज्वाइन करना। अब किस पोर्शन को ज्वाइन करना है, एक्सोन पोर्शन को ज्वाइन करना है, क्योंकि एक्सोन पोर्शन हमारे पास क्या है, कोडिंग पोर्शन है। तो लाइगेज एंजाइम की हेल्प से हम क्या कर लेंगे, सारा का सारा जो एक्सोन पार्ट कट हुआ था उसको फिर से ज्वाइन कर लेंगे। तो ये सारा हमारे पास क्या है, एक्सोन पोर्शन है। मतलब अब ये जो आरएनए है हमारे पास, ये क्या है, सिर्फ कोडिंग पार्ट को कैरी कर रहा है, मतलब जिसके पास सारी इंफॉर्मेशन, नॉन कोडिंग कोई भी पार्ट यहाँ पे नहीं रहा है, ठीक है। अब इसके बाद इस आरएनए को हमें करना एक्टिवेट। एक्टिवेट करने के लिए क्या किया जाएगा, इसके हेड पोर्शन पे और टेल पोर्शन पे कुछ पोर्शन अटैच किया जाएगा, ठीक है। अब देखो डीएनए तो था three prime to five prime, मतलब ये है हमारे पास three prime to five prime, template पे फॉर्मेशन हुई थी। आरएनए किस डायरेक्शन में बनेगा, five prime to three prime की डायरेक्शन में बनेगा ऑलवेज। ये आपको बात अच्छे से रिमेंबर रखनी है। Five prime to three prime direction में क्या बना है, आरएनए की फॉर्मेशन बनी हुई है। सेम ऐसे डीएनए रेप्लिकेशन में जो न्यू स्ट्रैंड बनी थी वो भी five prime to three prime direction की ही बनी थी, ठीक है। तो इसका जो ये फाइव प्राइम पोर्शन है और ये थ्री प्राइम पोर्शन होगा, फाइव प्राइम पोर्शन पे क्या होगा, एक कैप अटैच की जाती है। फाइव प्राइम एंड पे क्या होगा, एक कैप अटैच की जाएगी और उस कैप को बोल, वो कैप किससे मिलके बनी होगी, मिथाइलेटेड ग्वेनिन से मिलके बनी होगी। किससे मिलके बनी है, मिथाइलेटेड ग्वेनिन से मिलके बनी है। तो मिथाइलेटेड ग्वेनिन से मिलके बनी हुई एक मिथाइलेटेड ग्वेनिन से मिलके बनी हुई एक कैप को यहाँ पे क्या किया जाता है, अटैच किया जाता है। मतलब फाइव प्राइम एंड पे हम कुछ पोर्शन अटैच कर रहे हैं, तो ये एक ऐसी कैप लाइक सी स्ट्रक्चर को अटैच किया जाएगा। इसको क्या बोल रहे हैं, कैप बोल रहे हैं। और कैप किससे मिलके बनी हुई है, मिथाइलेटेड ग्वेनिन से मिलके बनी हुई है। ये तो होगा फाइव प्राइम एंड पे। थ्री प्राइम एंड पे हम एक टेल पोर्शन ऐड करेंगे, ठीक है। ये है टेल पोर्शन, कि कौन से एंड पे ऐड किया, थ्री प्राइम एंड पे कौन एक टेल ऐड की जाएगी। वो टेल है जो, वो उसको हम बोलते हैं poly adenine tail. Poly adenine का मतलब क्या, उसके पास होंगे बहुत सारे एडेनिन के बेसिस। कैप के पास था ग्वेनिन, टेल के पास क्या आ गया, पोली एडेनिन। तो ये एक ऐसी सी स्ट्रक्चर है जिसके पास क्या है, बहुत सारे एडेनिन है, ये यहाँ पे अटैच की कर दी जाएगी कैप। और इस प्रोसेस को, मतलब कैप और टेल ऐड करने के प्रोसेस को हम बोलते हैं कैपिंग एंड टेलिंग। कैपिंग कहाँ की जाएगी, कैप कहाँ पहनते हैं हम, हेड पोर्शन पे। हेड मतलब जो हमारा फ्रंट पोर्शन होता है। तो ये फाइव प्राइम एंड हमारा क्या है, फ्रंट पोर्शन है। तो फ्रंट पोर्शन पे क्या कर दी जाएगी, कैप पहना दी जाएगी, और जो बैक पोर्शन है उस पर एक टेल, पोली एडेनिन टेल अटैच कर दी जाएगी। ये क्या करेंगे, इस आरएनए को क्या कर देंगे, एक्टिवेट कर देंगे। अब ये जो हमारे पास आरएनए है, ये है हमारे पास mRNA, जो कि एक्टिवेटेड फॉर्म में, जिसके पास एक्सोन पोर्शन है, कैप पोर्शन है और क्या है, एक टेल पोर्शन है, ठीक है। तो ये हमारे पास फुल्ली स्टेबल mRNA बन चुका है, ठीक है। अब तो हमारे पास जो mRNA बना उसके पास सारा का सारा क्या बचा है, एक्सोन पोर्शन, मतलब सारा का सारा क्या है, कोडिंग पोर्शन। उसके बाद उसके साथ अटैच कर दी गई एक कैप और बैक में एक टेल। टेल किससे मिलके बनी हुई थी, एडेनिन के ग्रुप था। अब फाइव प्राइम एंड है जो, जहाँ पे क्या ऐड हुई थी, कैप अटैच हुई थी, फाइव प्राइम एंड पे एक कोडोन प्रेजेंट होगा ऑलवेज। क्या अटैच होता है, एक कोडोन। और कोडोन कौन सा, start codon. Five prime end पे एक कोडोन प्रेजेंट होगा, कौन सा कोडोन, स्टार्ट कोडोन। और स्टार्ट कोडोन अटैच है फाइव प्राइम एंड पे। सेम ऐसे ही जो थ्री प्राइम एंड है वहां पे उसके पास क्या अटैच हो जाएगा, एक स्टॉप कोडोन। क्या अटैच हो जाएगा, एक स्टॉप कोडोन अटैच होता है। ये इसका फंक्शनिंग आप जब हम ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस करेंगे तब समझ आएगा। तो फाइव प्राइम एंड पे जहाँ पे क्या अटैच हुई थी, कैप, कैप के बाद एक स्टार्ट कोडोन प्रेजेंट है और टेल से पहले क्या प्रेजेंट है, एक स्टॉप कोडोन प्रेजेंट है। तो ये है हमारे पास mRNA, जिसकी फॉर्मेशन कैसे होगी, five prime to three prime की डायरेक्शन में होगी। किस स्ट्रैंड के सामने हुई है, Three prime to five prime जो कि हमारी टेम्पलेट स्ट्रैंड होती है उसके सामने हुई है, ठीक है। तो आज के लिए हम बस इतना ही करेंगे। Okay, thank you.